हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं मोनिका और वेलकम करती हूं आपका अपने चैनल में। आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि काउंसलिंग क्या होता है। पर इस टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले मैं कुछ आप लोगों ने, बहुत सारे लोगों ने एक्चुअली कुछ नहीं, बहुत सारे लोगों ने मुझसे ये क्वेश्चन पूछा है Facebook पे, इंस्टाग्राम में और यूट्यूब वीडियोस के नीचे कि मैं इतने दिनों से वीडियो बना रही हूँ, तो मैं इसका जवाब देना चाहती हूँ कि मैं खुद भी अपने एग्ज़ाम्स की तैयारी कर रही थी, तो इसलिए मैं वीडियो नहीं बना सकी। और मैं खुद भी पढ़ रही थी, समझ रही थी कि क्या टॉपिक है, उसके बाद ही फिर मेरे एग्ज़ाम्स दिए। आप देख सकते हैं मेरी आंखों के नीचे काले गड्ढे भी पड़ गए हैं रातों को जाग जाग के। इसका मतलब ये नहीं है कि मैं दिन रात तैयारी कर रही थी। जब एग्ज़ाम्स के लिए लेट तैयारी करो तो आपको रातों को जागना पड़ता है और ऐसे ही काले गड्ढे पड़ जाते हैं। अभी हो सकता है मैंने मेकअप किया है तो उसकी वजह से दिख रहे हो या नहीं दिख रहे हो, पर बीच में मैंने कुछ और वीडियोस बनाए तो प्रॉपर काले काले गड्ढे दिख रहे हैं। तो इसलिए एग्ज़ाम्स की तैयारी थोड़ी पहले ही शुरू कर देनी चाहिए, एकदम एंड मूवमेंट में करो तो रातों की नींदें ऐसी उड़ जाती हैं जैसे कि मेरी उड़ गई, तो वो अच्छी बात नहीं है, पहले से ही तैयारी करनी चाहिए। तो अभी अगर आप लोगों ने सेकेंड ईयर में काउंसलिंग एज अ सब्जेक्ट लिया है तो ये वीडियोस आपके हेल्पफुल हो सकते हैं। मैं कोशिश करूँगी कि वीडियोस लाती रहूँ, मैं प्रॉमिस नहीं करना चाहती। हाँ, मिलने की तुम कोशिश करना, वादा कभी ना करना, तो मैं कोशिश करूँगी, प्रॉमिस नहीं करती, पर हाँ जितना मुझसे हो सकेगा मैं वीडियोस को बनाती रहूँगी। तो अगर आप सेकेंड ईयर में हैं, अगर आपने सेकेंड ईयर में counselling as a subject choose किया है, नॉट क्लिनिकल नॉट इंडस्ट्रियल, तब ये वीडियोस आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल करने वाले हैं। और आप एज अ टॉपिक अगर आप psychology में पढ़ते हैं, समझते हैं, तो ये आपको काफ़ी हेल्पिंग और इंटरेस्टिंग भी लगेगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। जब भी हम लाइफ में थोड़े से परेशान होते हैं या फिर हमारी लाइफ में ऐसी सिचुएशन आती है कि हमें दूसरे जनों का एडवाइस चाहिए होता है, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, या तो हम अपने फ्रेंड्स के पास जाते हैं या फिर अपने फैमिली मेम्बर्स के पास जाते हैं, या फिर कोई ऐसा हमें लगता है कि अगर हम इससे एडवाइस मांगेंगे तो हो सकता है कि हम जो है अपनी सिचुएशन से बाहर निकल सकें, या फिर अगर हम कोई डिसीजन लेने में ऐसे हमें लग रहा है कि हम डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं तो उस जन जो इंसान की एडवाइस से हम डिसीजन ले सकें। तो सबसे पहले तो हम यही करते हैं कि जब हम परेशान होते हैं तो हमारे आसपास के जो लोग हैं हम उनसे सलाह लेने की कोशिश करते हैं और अपना जो भी जिस भी चीज़ में हम अटके हैं उसे सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। पर जब हमारी प्रॉब्लम थोड़ी सी ज़्यादा सीरियस हो जाती है, वो प्रॉब्लम हमें डेली एक्टिविटीज़ में परेशान कर रही है, हम नॉर्मल बिहेव नहीं कर पा रहे हैं, तो ना सिर्फ हमें बल्कि हमारे आसपास के लोगों को भी प्रॉब्लम हो रही है, तो एक प्रोफेशनल हेल्प की ज़रूरत होती है। तो वहाँ पे आती है Counselling Psychology या फिर एक काउंसलर।
काउंसलिंग में, काउंसलिंग या Counselling Psychology में सिर्फ वही mental problems, mental health problems के बारे में बात किया जाता है जिसमें मेडिसिन की ज़रूरत ना हो। जैसे स्किज़ोफ्रेनिया है, वो एक सीरियस मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम है जिसमें बिना साइकेट्रिस्ट के, बिना दवाई के कोई भी काम नहीं चलने वाला है। तो काउंसलिंग में ऐसी चीज़ों को, ऐसी सिचुएशंस को डील किया जाता है जो सिर्फ बातों से सॉल्व की जा सकती हों और उसके बाद शॉर्ट टर्म रहती है काउंसलिंग, बहुत ज़्यादा लंबा प्रोसेस नहीं होता है। जबकि कोई साइकेट्रिक प्रॉब्लम है तो उसमें लंबा एक प्रोसेस चलता है, दवाई लेना ज़रूरी होता है। पर Counselling Psychology में वो एक्टिविटीज़ आती हैं जो डेली बेसिस की हमारी एक्टिविटीज़ में अगर हमें प्रॉब्लम आ रही है और हम परेशान हो रहे हैं तो उसको हेल्प करने के लिए काउंसलर जो है मदद करता है। ये एक प्रोफेशनल हेल्प है और ये एक प्रोफेशनल सेटिंग में की जाती है, मतलब कि एक काउंसलर होता है और एक क्लाइंट होता है। क्लाइंट अपनी प्रॉब्लम को शेयर करता है, काउंसलर उसको समझने की कोशिश करता है, उसको अंडरस्टैंड करता है और अपने एक्सपीरियंस से और अपनी नॉलेज से फिर उस सिचुएशन को कैसे बेस्ट तरीके से सॉल्व किया जा सके उसका सोल्यूशन क्लाइंट को देता है। तो काउंसलर क्या करता है, क्लाइंट को एजुकेट करता है। इसका मतलब है कि वो क्लाइंट को बताता है कि कहाँ पे प्रॉब्लम आ रही है और फिर वो उसको शॉर्ट टर्म ट्रीटमेंट देता है। इसका मतलब है कि वो उसको हेल्प करता है सबसे पहले प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करने के लिए कि क्या प्रॉब्लम है, फिर उसको बताता है कि कहाँ पे किस तरीके से सोच को चेंज करने की ज़रूरत है, कहाँ पे बिहेवियर को चेंज करने की ज़रूरत है। और काउंसलर का काम सिर्फ ये नहीं होता कि जो प्रेजेंट प्रॉब्लम आई है उसको सॉल्व करना, बल्कि एक लॉन्ग टर्म सोल्यूशन देना, जिससे कि जैसे सपोज़ करो कोई इंसान है वो ऑफिस में बहुत ज़्यादा काम करता जा रहा है, इसका इसके कारण उसका फैमिली लाइफ जो है वो ख़राब हो रही है, वो फैमिली लाइफ पे फोकस नहीं कर पा रहा है। तो एज अ काउंसलर उसका काउंसलिंग में ये फ़र्ज़ बनता है काउंसलर का कि ये बताना कि कैसे आपको वर्क लाइफ बैलेंस करना है, कैसे आपको काम को भी ज़रूरी है करना और कितना टाइम आपको कम से कम अपनी फैमिली के साथ मेंटेन करना चाहिए जिससे कि आपके जो पर्सनल रिलेशनशिप है वो ख़राब ना हो जाए। तो इस टाइम जो क्लाइंट को प्रॉब्लम आ रही है वो तो आ ही रही है, पर जो काउंसलर का ये फ़र्ज़ बनता है कि फ्यूचर में भी अगर ऐसी कोई प्रॉब्लम आती हो तो वो खुद से ही एनालाइज कर पाए कि मेरे साथ ये प्रॉब्लम ऐसे होती है तो इस सिचुएशन में मुझे इस तरीके से बिहेव करना है। अब ये सभी क्लाइंट से तो एक्सपेक्ट नहीं किया जा सकता कि वो हमेशा ही ऐसे बिहेव करेंगे, पर काउंसलर का ये फ़र्ज़ बनता है कि जितना वो बता सकता है वो उनको समझाए कि यहाँ पे आपका जो सोच है इस पैटर्न को आपको चेंज करने की ज़रूरत है। जब आप अपने पैटर्न को, अपनी हैबिट को चेंज कर लेंगे तो ओवरऑल दूसरे एरियाज़ में भी आपको हेल्प मिल जाएगी।
अब एज अ प्रोफेशन काउंसलिंग के क्या पॉइंट्स हैं उनको जान लेते हैं। सबसे पहले कि it's a profession, तो मतलब ऐसा नहीं है कि कुछ भी है, ये एक प्रोफेशन है जिसके लिए एक psychologist होता है जो अपना प्रोफेशनल एडवाइस देता है अपने नॉलेज के हिसाब से, अपने स्किल्स के हिसाब से। तो ये एक प्रोफेशन, प्रॉपर प्रोफेशन है जिसमें दूसरे लोगों की मदद की जाती है अपनी नॉलेज और एडवाइस से। बाद नेक्स्ट है it deals with personal, social, vocational, empowerment and educational concern. तो पर्सनल कंसर्न्स क्या होते हैं, जैसे कि अभी हमने बात करी, कोई इंसान हो सकता है कि वो गिल्ट में चला जाए और वो गिल्ट से बाहर ना निकल पाए, तो इस केस में फिर काउंसलर उसको हेल्प करेगा कि कैसे इस गिल्ट की फीलिंग को बाहर निकालना है। उसके बाद नेक्स्ट नंबर पे आता है सोशल। सोशल मतलब कई बार लोग दूसरे लोगों के साथ रिलेशनशिप नहीं बना पाते, वो अपनी जॉब में दूसरे कलीग्स के साथ अच्छे से मिंगल अप नहीं हो पाते, या फिर उनकी फैमिली में, या फिर इंटरपर्सनल रिलेशनशिप नहीं अच्छे होते, या फिर कपल काउंसलिंग होती है, तो ये सब सोशल स्किल भी काउंसलर हेल्प करता है। उसके बाद नेक्स्ट आता है वोकेशनल। वोकेशनल मतलब जैसे आपने सुना ही होगा कि आजकल तो वोकेशनल काउंसलिंग बहुत ज़्यादा आती है, जब स्टूडेंट्स को ये डिसाइड करना हो कि उनको कौन सा कैरियर चूज़ करना चाहिए, कौन से सब्जेक्ट्स लेने चाहिए जो उनके इंटरेस्ट से और उनके एप्टीट्यूड से मैच होते हो, तो इस चीज़ में भी काउंसलर जो है वो हेल्प करता है। उसके बाद है एम्पावरमेंट। कई लोगों की सेल्फ एस्टीम बहुत ही ज़्यादा पुअर होती है या लो होती है, वो खुद को बहुत लूज़र समझते हैं और वो दूसरों पीयर प्रेशर में आ जाते हैं। तो ऐसे लोगों को एम्पावर मतलब उनको ये रियलाइज़ कराना कि आप सेल्फ सफिशेंट हैं, आप खुद भी बहुत कुछ अचीव कर सकते हैं। तो इन सब चीज़ों में किसी भी इंसान को एम्पावर फील कराना, तो ये भी एक काउंसलर का जो जॉब होता है उसमें आता है। उसके बाद आता है एजुकेशनल काउंसलिंग। पर ये डिफरेंट डिफरेंट ब्रांचेस हैं, एक ही इंसान ये सब नहीं कर सकता, इसमें भी स्पेशलाइजेशन करते हैं। कोई वोकेशनल काउंसलर बनते हैं, कोई कपल काउंसलर्स बनते हैं, कोई पर्सनल काउंसलर बनते हैं, तो डिपेंड करता है कि आप किस चीज़ में स्पेशलाइज करना चाहते हैं। फिर एजुकेशनल काउंसलिंग में ये आता है कि बच्चों को जैसे स्पेशल लर्निंग डिसेबिलिटी है, अगर किसी को पढ़ने में लिख मुश्किल आती है, किसी को लिखने में मुश्किल आती है, तो उसमें एजुकेशनल काउंसलिंग, आपने सुना होगा डिसलेक्सिया आजकल आ, वो जो आमिर खान की मूवी थी, कौन सी मूवी थी, हाँ तारे ज़मीं पर, तो वहाँ से काफ़ी ज़्यादा फेमस हो गया था, वो सब एजुकेशनल काउंसलिंग में आते हैं। तो ये सब काम है काउंसलर के जिन जो इन सब चीज़ों में किसी भी क्लाइंट को हेल्प करते हैं। थर्ड पॉइंट आता है conducted on the person who functions within the normal range. तो इसका मतलब है कि जो इंसान नॉर्मल है, जिसको कोई साइकेट्रिक प्रॉब्लम नहीं है, वो काउंसलिंग से एडवाइस ले सकता है और अपनी डेली एक्टिविटीज़ में या फिर अपनी हैबिट्स में चेंज करके काउंसलिंग का पूरा फ़ायदा उठा सकता है। उसके बाद नेक्स्ट आता है client learns to make decision. क्या होता है, कई लोगों को प्रॉब्लम होती है वो डेली बेसिस के डिसीजन नहीं ले पाते। अगर कोई वेट लॉस ही करना चाहता है, वो सोचता है कि यार आज मैं रोज़ अपने गोल सेट करता हूँ, हमेशा नई नई इन्फॉर्मेशन को गैदर करता हूँ, पर एक्चुअली जब काम करने का मौका आता है, जब एक्चुअली मुझे सुबह उठ के एक्सरसाइज करनी होती है या फिर हेल्दी फूड खाना होता है, तो मैं नहीं कर पाता। तो इस केस में काउंसलर उनको बता सकते हैं कि अगर वो हैबिट्स को चेंज करें तो कितना उनको फ़ायदा हो सकता है। वो ये भी बता सकते हैं कि अगर वो हैबिट्स को चेंज नहीं करते हैं तो उनको कितना नुकसान हो सकता है। तो दोनों टाइप की पॉजिटिव Psychology और उनके साइड इफ़ेक्ट्स वो बताए जा सकते हैं। अब नेक्स्ट पॉइंट है Unlearn old unhealthy habits. इसका मतलब है कि कई बार हमारी कुछ हैबिट्स ऐसी होती हैं जिनको छोड़ने की ज़रूरत होती है। जैसे अगर कोई स्मोकिंग ही छोड़ना चाहता है, या फिर कोई अपनी जंक फूड खाने की हैबिट को छोड़ना चाहता है, या फिर किसी को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है, तो वो उनको पुरानी आदतों को हटाने में हेल्प करते हैं कि क्या, क्योंकि बहुत सारे तरीके होते हैं, तो काउंसलर अपने तरीके से जो भी उनकी टेक्निक होती है ये सारी चीज़ें हटाने में हेल्प करते हैं और उनको नई इफ़ेक्टिव हैबिट्स को इनकलकेट करने में हेल्प करते हैं। तो फ्रेंड्स, आज हमने जाना कि काउंसलिंग होता क्या है। क्योंकि काउंसलिंग एक प्रोफेशन है तो ये बहुत ही Scientific, Structured और सिस्टमेटिक वे से किया जाता है। तो काउंसलिंग के कुछ गोल्स होते हैं। तो काउंसलिंग के गोल्स क्या होते हैं ये हम जानेंगे नेक्स्ट वीडियो में। और अगर आप काउंसलिंग के कुछ एग्जांपल्स देना चाहते हैं कि किन केसेस में काउंसलिंग की जाती है तो ज़रूर नीचे कमेंट करके बताइएगा। और मैं लाऊंगी नेक्स्ट वीडियो में काउंसलिंग गोल्स। तब तक के लिए नमस्कार, मैं हूँ Monica. Wish you all health and happiness. Take care, bye, thank you.